जाबूआ में जल और्गनिक कम्पनी के कर्मचारियों द्वारा खुली जमीन पर कैमिकल छोड़नी के मामले में प्रशाशन ने सक्त कारिबाही करते हुए फैक्टरी को उफसल कर दिया है साथी कम्पनी के माली के खिलाफ भी अप्राधिक प्रकरण दर्श किया है मेगनगर की आबो हवा जल जंगल जमीन को प्रदूशित करने वाली जिल और्गनिक प्राइविट लिमिटेट कम्पनी के खिलाफ प्रशाशन ने सक्त कारिबाही की है कम्पनी के द्वारा कैमिकल युक्त जहरीला पानी खाली पड़े प्लोट पर फैका ज़ा रहा है बहाए गए दूशित जल से लगतार भूजल प्रदूशित हो रहा था पूरे मामले पर इस्थानी लोगों की आखरोश के बार प्रशाशन ने कारिबाही करते हुए फैक्टरी को सिल कर दिया है साथी कमपनी के मालिक सुकीतु शह के खिलाफ भी अपराधिक प्रफ्रण दर्श किया गया है प्रशाशन ने साफ किया है कि पर्यरण को नुकसान पहुचाने वाले लोगों को बक्षा नहीं जाएगा और उनके खिलाफ सक्त कारिबाही की जाएगी हाँ यह इंडरिस्टेल एरिया मेगनगर में जेल आर्गैनिक्स फेक्ट्री है और उसका जो है रौ माटेरियल एसीड वगरा जो रहता है उसको जो है एक खाली जगह वहीं पर है पास में तो उसमें जो है डंब किया जा रहा था तो कुछ ग्रामीनों ने जो आसपास गाओं पढ़ते वो ग्रामीन इकटे होके उसको जो है उसके संबन्द में पुछताज की कि यह जो वेस्टेड माटेरियल है उसको आपको किस तरह से उसका नेराकरान करना है और आप जो गलत कर रहे हैं तो वो ड्राइवर वहां से उ उस टेंकर को और परशासन को और हमको ने सब को खबर किया हम मोके पर पहुँचे उस टेंकर को हमने केमिकल सहीद जब्त किया है और थाने में भी खड़ा है और उसकी जांच करकर राजा सुविभाग बर पोलिस विभाग मिलकर उसकी जांच की तो कुछ अविद पर्थम द्रिष्ट्या प्रतित हुई तो हमने धारा 273 और 284 के तहत प्रकरण पंजिबत किया है जो फेक्टरी का मालिक है सुक्तु भाई शाह करके हैं तो उससे खेला पंजिबत किया गया है